असाम मेरेकों, एजिव जिक्स के साथ मैं हूँ वासन पास, तो अगरे फस्स ले में रोड़ी देख रहे हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बैल एकोन का बटन को प्रस करें, ताक आपको लेट इस वीडियो मिलती रहे हैं अप्निक्शन अफ लेंस को हमने स्टार गया था, तो इससे पिले हमने कैमरे पे वीडियो बनाई कि कैमरा के चीज़े और कैसे उसकी वर्किंग होती है, उसके बाद हमने स्लाइड प्रजेक्टर को बताया आपको कि स्लाइड प्रजेक्टर में कैसे इमिज़ बनती हैं, तो आपिशन लेंसे में हम फोटोग्राफिक ऐल लारजेश को हुआ हमारा आज काद के उथना है तो इसको बिस्ट्राफिक्शकेस करने माने हैं, तो फोटोग्राफिक ऐले अनठीक एलनती तो हमने किसी पेपर या कागस की इमिज को हमने बड़ा करके दिखाना है तो हम फोटोग्राफिक एलाजर को इस्तमाल करते हैं तो बेसिकली फोटोग्राफिक एलाजर की वर्किंग प्रासेस स्लाइब प्रजक्टर की ही तरह है लेकर थोड़ा सा इसमें डिफरेंच है वह यह है कि स्लाइब प्रजक्टर में हमने क्योंकि स्वर्स आफ लाइट रखा था और एक कनवरजिंग मिरर यानि के किनकेव मिरर का हमने इस्तमाल किया था लेकर यहाँ पे क्योंकि यह सारा एक बॉक्स के अंदर बंद है तो इसने हमने source अप्राइट सिंगल रख लिए हैं यहां पे के हमने concave mirror का conversion mirror का हम इस्तमाल ले करनें तो लाइट लेज़् यहां से source से निकलेगी और उसके बाद आगे हमने काले गाएं कि condenser lens लगाएंगे condenser lens यह हमको planal convex lens का नाम भी देते हैं तो इनके जो दिर्मियान फास्ला है यह हमने बहुत ही स्माल रखना है यानि कि हम ऐसे लेंस को एक साथ उला देंगे क्यों? क्योंकि लेंस से रोशनी बुझने के बाद रिफ्रेक्ट होती है लेकि जब इसको बिल्कुल हम साथ करके रखनेगे तो इसके रिफ्रेक्शन नहीं होगी लायट रेर पैनल होईगी यानि इससे लेंस को इस तरह से साथ उलागी है ऐसे साथ उलागी हमने रखने pillar है क्योंकि अगर ऐस नहीं रखते तो रेंस तो यहां से रिफ्रेक्ट रहते हैं इसलिए इनके दिम्याद फासला गया है वो हमने बिल्कुल बहुत समाद कर दे रहे है ताके रेज जो है वो पैलल चले जब ये पैलल रेज यहां से चलेगी उसके बाद हमने आगे स्लाइट रखी है बत्रों अबजेक्ट रखा हुए इसीचताि है तो अब इसमें यहां से प्रिस्पल एक्सले पेलल रेज चलती है वो रिफ्रेक्ट होती है लेज यहां पहुती होती है इस सवाशी कि इदर से प्धार होती है रिफ्रेक्ट हुती है तिससरे से हमारे पास इमिज यहाँ रियर इंटवर्टल और इमिज हमें आसर बसब दी है लेकर अब क्षिच्च्चन आ करे कि हमने slide या अबजेक्ट को हमने कहां पर रखना है तो हमने slide या object को जो है वो F से जो place बिजएट future आ पो प्रजेक्शन रह्ना है यहां भी हमने इसको रखना है यनि जो हमने slide रखनी है उसको हमने घाप रखना है slide तो हमने F से जाधा लेकर 2F से کम फासले पार रखना है यनि slide जो हमारे पास है इसको F से यनि focal point होते है ये हमने लैस्टस की विडियो में आपको बताया था तो focal point जो F होगा उससे हमने जादा लेकर 2F से इसको कम फासले पर रखना है तागे हमारे पास real, inverted और enlarger image है वो हमारे पास आ सके तो इस तरह से photographic enlarger जो है इसमें भी हम image को जो object जो हमारे पास image आती है उसको बड़ा किने के लिए हम इसको सक्माल करते हैं और स्लाइट को मिल्टा करके लग देंगें तागे image हमारे पास क्या है सीदी है। या अकसर आप फोटो का भी करोने जातें तो वहां पर आप आपको देख्ना होगा हम नहीं करते हैं तो यह फुक्राफिकल लाज़िकी वीडियो थी आपको आज की यह मेरी वीडियो कैसे लिए इसके बारे में किमिट्स पोक्स में आप ज़रूर बताएं अगर आप फरस्ट मेरी वीडियो दीखने तो मेरे चांट को सबस्क्राइब करें लाइक करें और वैल कर दो यह थाँ लामism।